हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर DataFlair के फ्री C Programming कोर्स में, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं again one of the most important topic and that is what for loop. For loop क्या है, क्यों हम forloop को यूज करते हैं, किस तरीके की प्रोग्रामिंग के लिए forloop ज़्यादा बेटर है। अगर आप इस वीडियो को डायरेक्टली देख रहे हैं तो मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, इसके पहले आप, इसके जस्ट प्रीवियसली मैंने वाइल लूप आपको पढ़ाया था, आप एक बार उस लूप के प्रोग्राम को जरूर देखिए so that you can easily understand कि what better in for loop rather than while loop. क्योंकि जब हम कंपैरिजन करेंगे तो आप अगर डायरेक्टली forloop को आप देख रहे हैं तो आप वो कंपैरिजन ही नहीं समझ पाएंगे कि हम वाइल की जगह फॉर पे क्यों आ रहे हैं। क्योंकि अगर आप इनिशियल लेक्चर से आप साथ में हैं तो याद है मैंने आपको बोला था सी में तीन टाइप के लूप हमारे पास है। We have for loop, we have while loop, we have do while loop. हमारे पास वाइल लूप है, हमारे पास forloop है और हमारे पास do while loop है। लेकिन अब हम ये देखते हैं वाइल में क्या लिमिटेशन है। इसको आप लिमिटेशन भी नहीं बोल सकते, वो वाइल का अपना वर्किंग स्टाइल है जिसको आप बोल सकते हैं। वाइल और फॉर में जो बेसिक डिफरेंस है आप वो समझना। अगर आपको याद है मैंने आपको बताया था किसी भी लूप के लिए तीन बेसिक रिक्वायरमेंट है, initialization, second is condition and third one is increment या डिक्रीमेंट, है ना। ये तीन रिक्वायरमेंट होती है किसी भी लूप की, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट। अब वाइल को लेके जब हम ये बात करते हैं तो वाइल में हम क्या करते हैं, तीनों काम तीन अलग-अलग प्लेस पे करते हैं। हम इनिशियलाइजेशन अलग करते हैं, हम कंडीशन अलग लिखते हैं, हम इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट अलग करते हैं। आपको याद है हमने इस तरीके के प्रोग्राम वाइल से बनाए हैं, है ना, factorial of number, reverse of number, palindrome of number, वहां पर हमने वाइल लूप को यूज किया था। लेकिन फॉर में आप देखो, फॉर आपको किस तरीके के ऑप्शन प्रोवाइड करता है, कॉन्सेप्ट समझना बच्चे, बहुत अच्छा और बहुत इंटरेस्टिंग लूप है ये, है ना, मजा आएगा इसके साथ प्रोग्रामिंग करने में आपको। चलिए तो देखते हैं हम फॉर में आपको क्या बेटर ऑप्शन मिलेगा। सी दिस वन, फॉर का जो सिंटेक्स है ना वो ये समझना, फॉर में आपको ब्रैकेट में ही तीन ऑप्शन मिलते हैं, इनिशियलाइजेशन, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट। इंक्रीमेंट बोल लो या डिक्रीमेंट बोल लो, ठीक है। ये फॉर आपको एक साथ तीनों ऑप्शन की परमिशन देता है, जबकि वाइल में हमने यही काम कैसे किया था, वाइल में आपने सबसे पहले इनिशियलाइजेशन किया है ना। वाइल में हम केवल लूप में क्या लिखते हैं, कंडीशन। इफ यू रिमेंबर, हम वाइल में लूप में केवल कंडीशन लिखते हैं, ओके।
और फिर लूप में यहाँ पे हम इंक्रीमेंट करते हैं। तो क्या होता है, कई बार ऐसी प्रोग्रामिंग भी होती है जहाँ पर जैसे नेस्टेड, अभी हम बात करेंगे नेस्टेड लूप की, जहाँ पर आपको लूप के अंदर लूप लगाने होंगे। तो आप सोचिए ना, अगर इस तरीके की प्रोग्रामिंग हम वाइल से करने जाएँगे तो things are little bit complicated. कि अगर आप वाइल से नेस्टेड लूप की प्रोग्रामिंग करोगे तो चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होंगी। सो बेटर वाइल लूप की जगह क्या है यहाँ पे, forloop. क्या वाइल के बजाय फॉर से इस प्रोग्राम को देखें, ठीक है, क्योंकि फॉर में हमें तीनों ऑप्शन एक ही साथ मिल रहे हैं। फॉर हमें इनिशियलाइजेशन भी करने दे रहा है, फॉर हमें कंडीशन भी और इंक्रीमेंट भी करने दे रहा है। ओके, तो देखते हैं यहाँ पे हम, और आप कॉन्सेप्ट समझना कि कहाँ forloop ज़्यादा बेटर है। जब आपको यह पता है कि आपका लूप कहाँ से शुरू हो रहा है, कहाँ तक जाना है और कितने से इंक्रीमेंट करना है, बेस्ट ऑप्शन है forloop। और खासकर सीरीज के प्रोग्राम, जितने भी सीरीज के प्रोग्राम है, अगर आप वाइल की बजाय फॉर से बनाएँगे तो ये ज़्यादा इजी बनेगा, ठीक है। वाइल का यूज कहाँ पर था, जहाँ पर मैंने आपको बोला था यदि आपका डायरेक्टली नंबर ही आपके लिए कंडीशन का काम कर रहा है। चलिए अपन देखते हैं, एग्जाम्पल से देखते हैं तो शायद आपको चीज़ें इजीली समझ में आए। देखो आप, एक प्रोग्राम हम बनाते हैं सिंपल सीरीज का, जिससे आप देख समझते हैं हम कि कैसे forloop को हम यूज करेंगे। ओके, तो सपोज अगर मैं यहाँ पर अभी चलिए मैं डायरेक्ट, अ, पूरा प्रोग्राम ना लिख के फॉर का सिंटेक्स लिखता हूँ। फॉर आपको क्या बोलता है बॉस, एक वेरिएबल आपने डिक्लेयर किया इंटीजर आई, यहाँ मैंने लिखा I equals to one, I less than और इक्वल्स टू टेन और आई प्लस प्लस, है ना, ध्यान से समझना इसको। And never use semicolon in forloop, क्या होगा वो अपन बाद में बात करेंगे। और एक स्टेटमेंट के लिए आपको ब्रैकेट लगाना कंपलसरी नहीं है। फॉर में, <clears throat> फॉर में हमने क्या किया है, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट, और ये हमने लिखा है printf percentage d comma i. Okay, अब ये देखते हैं ये लूप एग्जीक्यूशन किस तरीके से करता है, मतलब how forloop is execute, कि जब आप forloop को लेके कोड लिखेंगे तो लूप एग्जीक्यूशन किस तरीके से होगा। तो फॉर समझना, सबसे पहले प्रोग्राम आता है इनिशियलाइजेशन पे, ठीक है, सबसे पहले आपका प्रोग्राम आएगा इनिशियलाइजेशन पे। यहां से आपका प्रोग्राम, इसको एक काम करते हैं ऐसे समझते हैं हम, मतलब लूप का एग्जीक्यूशन आप समझना कि how the forloop is execute. तो फॉर सबसे पहले आता है इनिशियलाइजेशन वाले ब्लॉक में, उसके बाद ये जाता है कंडीशन वाले ब्लॉक में, इसके बाद ये आता है एग्जीक्यूशन वाले ब्लॉक में, और फिर ये जाता है इंक्रीमेंट वाले ब्लॉक में, and then again condition execution increment, condition execution increment. ये देखो आप, ये फॉर है, ये इनिशियलाइजेशन, Okay, then condition and then it is increment. Okay, और ये हमने यहाँ पर स्टेटमेंट लिखी है। तो सबसे पहले कहाँ पर आया? इनिशियलाइजेशन ब्लॉक में। और ये ध्यान रखना, इनिशियलाइजेशन ब्लॉक में लूप केवल एक बार आता है फर्स्ट टाइम पे, मतलब फर्स्ट टाइम पे ये इनिशियलाइजेशन वाले ब्लॉक में आएगा। फिर यहाँ जैसे अगर इनिशियलाइजेशन में आया तो इसने आई को कितने से इनिशियलाइज किया? वन से। फिर ये आया कंडीशन वाले ब्लॉक में, one less than or equal to ten, that is true. फिर ये आता है एग्जीक्यूशन पे, तो एग्जीक्यूशन पे इसने क्या प्रिंट किया? One. Then it goes to increment, तो आई कितना हो गया? टू। फिर वापस आया condition, two less than or equal to ten, true, print F I, क्या प्रिंट किया इसने? Two. Then again increment, I हो गया three, three less than or equal to ten, true, फिर प्रिंट एफ आई थ्री, और ऐसे चलेगा कब तक? टेन तक। मतलब initialization, condition, execution, increment, then again condition, execution, फिर ये चलता रहेगा। ये इस ब्लॉक में प्रोग्राम केवल एक बार आएगा फर्स्ट टाइम पे। तो <clears throat> इसके बाद जब टेन की से वैल्यू इलेवन हो जाएगी तो eleven less than or equal to ten, that is false, false बोला आपका लूप टर्मिनेट हो गया। So this is how the for loop is execute. तो बेटर forloop कहां पर है? जहां पर आपको पता है आपको इनिशियलाइजेशन वैल्यू क्या है आपकी, जहां आपको पता है आपकी कंडीशन वैल्यू क्या है, और जहां पर आपको पता है इंक्रीमेंट कितने से करना है, एक से, दो से, वॉट एवर। तो बेटर है forloop को यूज करना। और वाइल हम क्या कर रहे थे आपको याद है, जैसे फैक्टोरियल, तो हमने यूजर से नंबर स्कैन किया और सीधे उस नंबर को कंडीशन में लगा दिया, है ना। ये देखो while n not equal to zero, तो अब आपको पता ही नहीं है ना कि एन क्या वैल्यू आने वाली है, एन की वैल्यू क्या आने वाली है। यहां मुझे पता है कि मेरा इनिशियलाइजेशन जो है वो वन से होने वाला है, यहां मुझे नहीं पता है क्योंकि ये वैल्यू आप यूजर से स्कैन कर रहे हो। तो forloop कहां बेटर है? जहां आपका स्कैन वैल्यू सीधे कंडीशन के लिए यूज हो रही है। और forloop कहां बेटर है? जहां आपको पता है कि वो this is my initialization, this is my condition and this is my increment. तो बेटर है you will go for forloop. समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट, क्लियर हो रहा है? ठीक है। अब एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अक्सर इंटरव्यूज में पूछा जाता है कि हम कितने तरीके से सी में forloop को यूज कर सकते हैं। How many ways we use for loop in C, है ना। ध्यान से समझना इसको कि forloop को यूज करने के कितने तरीके हैं। कि यदि आपको सी में forloop use करना है तो आप कितने तरीके से forloop को यूज कर सकते हैं। तो देखो आप, मैं एक ही प्रोग्राम आपको चार अलग-अलग तरीके से बताता हूं। सबसे इंपॉर्टेंटली ये ध्यान से सुनना, फॉर में हम जो ये जो बोल रहे हैं ना, हमने यहां पर इनिशियलाइजेशन किया है, तो ये कोई कंपलसरी कॉन्सेप्ट नहीं है। मतलब ये तीन ब्लॉक जो आपने आपको फॉर ने दिए हैं इनिशियलाइज करने के लिए, कंडीशन के लिए और तीसरा इंक्रीमेंट के लिए, तो ये कोई कंपलसरी ब्लॉक नहीं है बेटा। मतलब it is not necessary कि मेरे को यहां पर इनिशियलाइजेशन करना ही पड़ेगा, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट यहां कोई जरूरी नहीं कि मुझे इंक्रीमेंट करना ही पड़ेगा। देखो आप, मैं आपको बताता हूं क्या एग्जैक्टली बात कर रहे हैं हम।
सपोज यदि एक forloop जो जनरली हम यूज करते हैं, एक ही प्रोग्राम को आप देखो, मैं चार तरीके से बताता हूं आपको। A single program we can design with four ways, तो आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली मैं क्या बात कर रहा हूं। एक forloop मैंने ये लिखा, for I equals to one, I less than और equal to ten, I plus plus, है ना, जो जनरली हम लिखते हैं, जो कि जनरली फॉर का सिंटेक्स है, I equals to one, I less than और equals to ten, I plus plus, ठीक है। ये हमने एक forloop लिखा, this is first forloop। समझ में आ रहा है? जहां पर हमने आई को वन से इनिशियलाइज किया, टेन तक चलाया और इंक्रीमेंट किया, और ये forloop कंप्लीट। और जो भी स्टेटमेंट आपने लिखा, मान लो मैंने लिख दिया print F percentage D slash N comma I, ठीक है, this is one, ये integer I equals to one. ये फॉर को यूज करने का पहला तरीका है ना, पूरा मेन when सब लिख देना प्रॉपर। अगर मैं इसी प्रोग्राम को फिर से लिखता हूं, लेकिन मैंने क्या किया, सॉरी इंटीजर आई, क्योंकि इनिशियलाइजेशन हमने यहां किया हुआ है। अब इस केस में मैंने क्या किया, यहां पर लिखा integer I equals to one, ध्यान से देखना, मतलब यहां हमने इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट तीनों लूप में करें। यहां पर मैंने क्या किया, आई को वन से पहले ही इनिशियलाइज कर दिया। तो अब आप मुझे बताओ, जो मेरा इनिशियलाइजेशन वाला ब्लॉक है वहां तो मेरे पास करने के लिए कुछ भी नहीं है ना, तो फिर मैं क्या करूंगा, इस ब्लॉक को एम्प्टी छोड़ दूंगा सेमीकॉलन लगा के। पर आपको सेमीकॉलन लगाना पड़ेगा क्योंकि सेमीकॉलन के बाद ही आपका प्रोग्राम कंडीशन को कंसिडर करेगा। ओके, अब इनिशियलाइजेशन को खाली छोड़ दिया, यहां मैंने लिख दिया I less than और equals to ten, then semicolon I plus plus, and then printf percentage D slash N comma I. मतलब it is not at all compulsory कि आपको यहां इनिशियलाइजेशन करना ही है, नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा प्रोग्राम, ठीक है। ये दूसरा तरीका। तीसरा तरीका देखो आप, for I equals to one, ठीक है, for I equals to one, मतलब ये अलग अलग प्रोग्राम की बात कर रहा हूं मैं, जहां पर आपने आई को इनिशियलाइज किया, सॉरी डिक्लेयर किया, ठीक है, integer I, for I equals to one, I less than और इक्वल्स टू टेन, लेकिन अब मैंने इंक्रीमेंट नहीं किया। यहां मैंने तीनों काम करे, है ना, यहां मैंने इनिशियलाइजेशन भी किया है, कंडीशन भी चेक की है, इंक्रीमेंट भी किया है। यहां मैंने इनिशियलाइजेशन नहीं किया, कंडीशन और इंक्रीमेंट दिया। यहां पर आपने इनिशियलाइजेशन किया, कंडीशन दी, but there is no increment. तो अब मैं इसको अगर ऐसे लिख देता हूं print F percentage D slash N comma I and then I plus plus, again this is a valid statement, ठीक है। और चौथा तरीका, यदि मैं एक forloop को ऐसे यूज करता हूं, ध्यान देना, if I can use forloop in this way, मैं ऐसे यूज करता हूं, suppose for semicolon I less than और equal to ten semicolon and then printf Percentage d comma i and i plus plus, और ये आई को डिक्लेयर कर दिया और इनिशियलाइज कर दिया वन से। See these are the four way, one two three and four, चार तरीके हैं जिससे आप सी में forloop को यूज कर सकते हैं और चारों परफेक्ट प्रोग्राम है। बस सिंटेक्स वाइज मेन मेन सब लिख देना, हेडर फाइल इंक्लूड करके प्रॉपर प्रोग्राम आप बनाइए, चारों forloop परफेक्ट चलेंगे। मतलब कहने का ये कि ये जो इनिशियलाइजेशन और इंक्रीमेंट होता है ये हमारे लिए फैसिलिटी है, कंपलसरी स्टेटमेंट नहीं है। आपने इन चारों में से कंपलसरी क्या देखा? कंडीशन, क्योंकि बिना कंडीशन के लूप नहीं चलेगा। इनिशियलाइजेशन आप पहले भी कर सकते हैं, इंक्रीमेंट आप बाद में भी कर सकते हैं और दोनों भी पहले बाद में कर सकते हैं। अब यदि कभी आपसे पूछा जाए सपोज कि write a syntax of forloop which is similar like while loop, मतलब यदि आपसे पूछा जाए फॉर को वाइल की तरह लिखो तो आप इन चारों में से कौन सा लिखोगे? बिल्कुल सही, ये वाला, this one. It is a syntax of forloop which is similar like while loop, कि हमने फॉर को वाइल की तरह लिखा हुआ है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो ये चारों। अच्छा, अब एक क्वेश्चन आता है, सर अगर कंडीशन भी नहीं दी तो क्या होगा? कंडीशन भी नहीं दी तो एरर नहीं आएगी, लेकिन प्रोग्राम अभी इनफाइनाइट लूप पे चला जाएगा। मैं बात करूंगा उसके बारे में भी, थोड़ा सा वेट करिए, अपन ये भी देखेंगे कि अगर मैंने फॉर को तीनों ऐसा लिख दिया, ये अक्सर पूछा जाता है, फॉर अगर मैंने ऐसा लिख दिया semicolon semicolon, then what happen, और अगर इसमें कोई स्टेटमेंट लिख दिया आपने, अब ये लूप कैसे चलेगा? तो इसके बारे में भी हम अभी आगे बात करेंगे, बट पहले आप कॉन्सेप्ट को समझ लो एक बार। तो ये क्लियर है आपको? तो ये समझ में अगर आपको आया कि फॉर आपको जो फैसिलिटी देता है वो कंपलसरी नहीं है, है ना, और फैसिलिटी को अवेल करना ज़्यादा बेटर है, तो हम फॉर को, दो मिनट, हाँ, हम जो फॉर को यूज करेंगे ना वो बेटरली वैसा ही करेंगे जैसे एक प्रोग्राम लिखते हैं। देखो आप, ठीक है, सपोज अगर मैंने आपसे बोला hash include S T D I O dot H, ठीक है, सेकेंडली हैश इंक्लूड, मतलब फॉर को लेके एक सिंपल सा प्रोग्राम अपन देखते हैं, कोई सा भी, conio dot H, okay, then int main. अगर आप टर्बो सी प्लस प्लस में काम कर रहे हैं देन इंट वॉइड, आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं इसको। अब ये मैंने डिक्लेयर किया इंटीजर आई, इंटीजर आई, ठीक है, और यहां पर आपने बिल्कुल इनिशियलाइजेशन किया for I equals to one, I less than और इक्वल्स टू टेन और आई प्लस प्लस, है ना।
और यदि आपने अच्छा यदि मैंने ये ब्रैकेट नहीं भी लगाए हैं, सब भी समझना printf percentage d slash n comma i मतलब ये लूप प्रॉपर एग्जीक्यूशन करेगा, क्योंकि यदि आप ब्रैकेट नहीं भी लगाते हैं, तब भी फॉर अपने साथ डिफॉल्ट एक स्टेटमेंट लेके चलता है, और वो स्टेटमेंट है ये वाली। तो बाकायदा आपका लूप प्रॉपर एग्जीक्यूशन करेगा वन से लेकर टेन तक, और आपको आउटपुट मिलेगा one two three four five six seven eight nine ten. तो जहाँ फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, जहाँ आपको पता है कि आपका इनिशियलाइजेशन क्या है, कंडीशन कहाँ तक चलनी है और इंक्रीमेंट कितने से होना है, सो बेस्ट ऑप्शन है you will go for for loop. और यहाँ पर सेमी कॉलन यूज नहीं करना है, मैं बाद में बताऊंगा कि फॉर में सेमी कॉलन से क्या होगा। यदि आपने फॉर में सेमी कॉलन लगा दिया तो इसी प्रोग्राम का आंसर चेंज हो जाएगा, मतलब इसी प्रोग्राम में वन टू टेन की वजह आपका आउटपुट मिल जाएगा इलेवन, ओनली इलेवन। तो अब ये क्यों होगा वो अपन डिस्कस करेंगे आगे, बट अभी थोड़ा सा इनिशियल लेवल है, थोड़ा सा अपन पहले चीज़ों को समझ लें, उसके बाद हम देखेंगे कि फॉर में सेमी कॉलन लगाने से क्या होगा, कंडीशन नहीं लिखेंगे तो क्या होगा ना, ट्रिकी क्वेश्चंस, फॉर से रिलेटेड ट्रिकी क्वेश्चंस जो हम अभी आगे बात करेंगे। अब इसी प्रोग्राम में यदि मैंने ऐसा लिख दिया print F, print F percentage d slash n comma i into i, so will get square of a number, आपको स्क्वायर ऑफ अ नंबर मिल जाएगा। तो कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है आपको कि किस तरीके से हम फॉर को यूज करने वाले हैं आगे प्रोग्रामिंग में। ठीक, चारों कॉन्सेप्ट समझ में आए कि फॉर का बेस्ट पार्ट क्या है कि आपको इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट तीनों एक साथ एक ही जगह पे मिल रहे हैं। अभी जब नेस्टेड लूप की बात आएगी, अब क्वेश्चन आता है सर किस तरीके की प्रोग्रामिंग में सबसे ज़्यादा forloop यूज किए जाते हैं, सीरीज के प्रोग्राम, नेस्टिंग के प्रोग्राम। तो जब भी आपको लगता है आपको कोई सीरीज जनरेट करनी है तो आप forloop पे जाइए। यदि आपको लगता है आपको नेस्टेड लूप के कोड लिखना है, जो भी हम मैट्रिक्स के प्रोग्रामिंग में देखने वाले हैं, तो वहां पर forloop ज़्यादा बेटर है। तो ये अभी हमने केवल देखा है फॉर का कॉन्सेप्ट कि what is for loop in C, C में forloop क्या होता है। अब इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वहां पर हम बात करेंगे there are different types of program जो हम forloop से बनाने वाले हैं। ठीक है, फॉर को लेके किस तरीके के प्रोग्राम हम बनाएंगे तो देखते हैं नेक्स्ट क्लास में। और फिर हम फॉर के कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस की भी बात करेंगे, ट्रिकी क्वेश्चंस की हम बात करने वाले हैं। ओके, तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है, बिल्कुल पसंद आया है, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में फॉर के नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। ठीक है, thank you.